Hello dear students, welcome to my channel NPEC Gyan Bhandar. अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, मेरे वीडियोज़ को शेयर कीजिए अपने दोस्तों में और बेल बटन को भी दबाएं अपडेट्स के लिए। Myself Nirmal Prajapati. Online classes by NPEC Gyan Bhandar, class 5 to 10 math, science and computer of any boards and class 11th and 12th physics, math and computer of any boards. For more information contact on my WhatsApp 9431703940. Stay at home, study at home. Stay home and help save lives. इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे परिमेय संख्याएं, जो कि class 8 का फर्स्ट चैप्टर है और जो झारखंड बोर्ड का है, जो सरकारी स्कूलों में चलता है, JCERT। Okay okay बच्चों, तो परिमेय संख्याएं पढ़ते हैं इसमें। ओके, तो देखिए परिमेय संख्याएं, जैसे कि आप लोग पिछली कक्षा में पढ़ चुके होंगे कि प्राकृत संख्याएं किसके बोलते हैं, पूर्ण संख्याएं, पूर्णांक के साथ साथ परिमेय संख्याएं भी पढ़े होंगे। ओके, तो इसको फिर से रिवीजन करते हैं, स्मरण करते हैं। चलिए, तो है फर्स्ट प्राकृत संख्याएं। प्राकृत संख्याएं जिसको इंग्लिश में natural numbers बोलते हैं। ओके, तो गणन संख्याओं को प्राकृत संख्याएं कहते हैं। गणन संख्या मतलब जैसे सब सपोज मान लीजिए आपको कुछ चीज़ गिनना है, तो गिनने के लिए जो नंबर्स, जो संख्याएं आप लोग यूज करेंगे, ओके, तो गिनने के लिए कहाँ से स्टार्ट करते हैं हम लोग, एक से, एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरह से जितना आगे जा सकते हैं वो सब क्या है, गिनने के लिए यूज होता है। तो उन्हीं संख्याओं को क्या बोला गया है, प्राकृत संख्याएं। ओके, तो इस प्रकार एक दो तीन चार पाँच और इत्यादि प्राकृत संख्याएं। ओके, नेक्स्ट है पूर्ण संख्याएं, जिसको इंग्लिश में होल नंबर बोलते हैं। तो सभी प्राकृत संख्याएं शून्य के साथ मिलकर पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं। जो प्राकृत संख्याएं जो कि एक से स्टार्ट शुरू हो रही हैं, उसमें अगर हम लोग शून्य को भी मिला देंगे तो क्या बन जाएंगी, पूर्ण संख्याएं हो जाएंगी। जैसे, और पूर्ण संख्याएं शून्य से स्टार्ट होंगी, शून्य एक दो तीन चार पाँच छः सात, इस तरह से जहाँ तक आप गिन सकते हो। ओके, ये सब क्या है, पूर्ण संख्याएं। और अगला है पूर्णांक। पूर्णांक जिसको इंग्लिश में इंटीजर्स बोलते हैं। ओके, तो सभी पूर्ण संख्याएं तथा ऋणात्मक संख्याओं का संग्रह पूर्णांक कहलाता है। मतलब जितनी पूर्ण संख्याएं, पूर्ण संख्या मतलब जीरो एक दो तीन चार पाँच, उसका जितना आप गिन सकते हो उतना दूर तक जितनी पूर्ण संख्याएं हैं सभी, और उसका ऋणात्मक भी, ऋणात्मक मतलब माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, इस तरह से आप जितना इधर जा सकते हो। ओके, ऋणात्मक लगा करके।
तो इस सब क्या, इस सब का संग्रह, मतलब इसको अगर मिला देंगे तो क्या बन जाएगा, पूर्णांक बन जाएगा। ओके, जैसे माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन, ये सब क्या है, पूर्णांक है। और एक चीज़ देखिए ब्रैकेट्स में लिखा हुआ है, पूर्णांक शून्य यानी जीरो ना तो धनात्मक है और ना ऋणात्मक है। हमेशा इस बात को याद रखिएगा, जो शून्य है वो ना तो ऋणात्मक में आता है ना ही धनात्मक में आता है। ओके, आइए संख्याओं को हम साधारण समीकरण व उसके प्राप्त द्वारा हल समझते हैं। ओके, निम्न समीकरणों पर विचार करते हैं। जैसे एक समीकरण दिया हुआ है, ओके, जैसे x जोड़ तीन बराबर ग्यारह, ये इक्वेशन वन है, मतलब समीकरण एक। ओके, उसके बाद देखिए उससे ऊपर धनात्मक पूर्णांक और ऋणात्मक पूर्णांक का कुछ उदाहरण दिया हुआ, जैसे एक दो तीन चार, ये सब क्या है, धनात्मक और ऋणात्मक, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार। तो चलिए आगे पेज में जाते हैं, क्या है। तो इस समीकरण को हल करेंगे तो क्या मिलेगा, x का वैल्यू हम लोग को क्या मिलेगा, आठ मिलेगा। ओके, अब आठ क्यों होगा, क्योंकि x का यह मान लेन मान इस समीकरण को संतुष्ट करता है। मतलब x को अगर हम लोग आठ रख देंगे तो आठ और तीन जोड़ करके क्या हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। तभी ये x का वैल्यू को संतुष्ट कर रहा है, मतलब इक्वल कर रहा है। ओके, यहाँ हल आठ एक प्राकृत संख्या, और जो ये हल निकला, x का जो वैल्यू निकला, मान निकला, ओके, ये क्या है, ये प्राकृत संख्या है। दूसरा समीकरण देखते हैं, चलिए दूसरा समीकरण क्या है, x जोड़ चार बराबर चार, ओके, जो कि दूसरा समीकरण है। अब इस समीकरण को हल करेंगे तो क्या मिलेगा, x का वैल्यू क्या मिलेगा, x का वैल्यू जीरो मिलेगा। ओके, क्योंकि जो क्या है, जो प्राकृत संख्या नहीं है। ऐसे में यदि हम प्राकृत संख्याओं तक ही सीमित रहें तो समीकरण दो को हल नहीं किया जा सकता। मतलब अगर हम लोग सपोज हम लोग अपना आंसर प्राकृत संख्या ही लाना चाहेंगे तो इस समीकरण दो जो है x जोड़ चार बराबर चार, इसको हम हल नहीं कर पाएंगे। इसीलिए हमें दूसरे नंबर्स का भी प्रयोग करना पड़ता है। अतः प्राकृत संख्याओं के संग्रह में शून्य को शामिल किया गया है। इसीलिए प्राकृत संख्याओं को प्राकृत संख्याओं के संग्रह में, मतलब प्राकृत संख्या जो है, जो प्राकृत संख्या को क्या किया गया है, इसमें प्राकृत संख्या के संग्रह में शून्य को भी शामिल किया गया है। इस नए संग्रह को पूर्ण संख्याओं का नाम दिया गया है, इसीलिए इसको पूर्ण संख्या बोला गया है। प्राकृत संख्या में अगर जीरो मिला दिए तो पूर्ण संख्या बन गया और इसको नया नाम दिया गया पूर्ण संख्या। अब इस समीकरण को देखते हैं। तीसरा समीकरण है x जोड़ तेरह बराबर सोलह, सॉरी x जोड़ तेरह बराबर छः, जो कि तीसरा समीकरण है। अगर हम इसको सॉल्व करेंगे, इसको इस समीकरण को हल करेंगे तो हमें x का वैल्यू क्या मिलेगा, x का मान क्या मिलेगा, माइनस सात मिलेगा, जो कि एक पूर्ण संख्या नहीं है। ओके, अतः मैं अतः ऐसे समीकरण को हल करने के लिए पूर्ण संख्या भी प्राप्त नहीं है, प्राकृत संख्या भी प्राप्त नहीं है। ओके, तो इस प्रकार के इस प्रकार हम पूर्ण संख्याओं को से आगे संख्या एक ऐसे भी संग्रह के बारे में सोचने को प्रेरित करते हैं जिसमें पूर्ण संख्याओं तथा ऋणात्मक प्राकृत संख्याओं को शामिल किया जा सके। ओके, तो इसलिए ना तो ये पूर्ण संख्या हो रहा है ना प्राकृत हो रहा है, इसलिए इससे आगे बढ़ के एक नंबर लाया गया जिसे हम क्या बोलते हैं, पूर्णांक, जिसको पूर्णांक नाम दिया गया। ओके, ऐसे समीकरण को हल करने के लिए, ठीक। तो इस प्रकार हमने संख्या पद्धति, जिसको हम लोग नंबर सिस्टम बोलते हैं इंग्लिश में, संख्या पद्धति को प्राकृत संख्याओं से पूर्ण संख्याओं तक और पूर्ण पूर्ण संख्याओं से पूर्णांकों तक विस्तृत कर दिया किया। ओके, तो इस तरह नंबर सिस्टम जो संख्या पद्धति है वो कहाँ से स्टार्ट हुआ, प्राकृत संख्या से स्टार्ट हुआ। फिर जब प्राकृत संख्या सभी समीकरणों को हल नहीं कर पाया तो पूर्ण संख्या बनाया गया, फिर पूर्ण संख्या सभी समीकरणों को हल नहीं कर पाया तो क्या बनाया गया, पूर्णांक बनाया गया, और जब तब जाके क्या बना, संख्या पद्धति। ओके, तो चलिए अब दूसरा समीकरणों पर विचार करते हैं। जैसे दूसरा चौथा समीकरण है दो एक्स बराबर तीन। ओके, ये चौथा है। और पांचवा समीकरण है सात एक्स जोड़ पाँच बराबर जीरो। तो इन समीकरणों को अगर हल करेंगे तो पूछ रहा है कि क्या इस समीकरण को हल पूर्णांक होगा। समीकरण चार को अगर हल करते हैं तो उसका क्या निकलेगा, समीकरण चार देखिए क्या है, दो एक्स बराबर तीन, मतलब दो के साथ x गुना किया हुआ है। ओके, तो क्या करेंगे, x का अगर मान निकालेंगे तो क्या निकलेगा, तीन बट्टे दो निकलेगा। ओके, जो कि तीन क्या है, अंश है और दो हर है। ओके, भिन्न में आप पढ़े होंगे ये। तथा समीकरण पाँच को हल करने पर x बराबर क्या निकलेगा, माइनस पाँच बटे सात। ओके, जो कि एक पूर्णांक संख्या में भी नहीं है। ये सब क्या है, पूर्णांक में भी नहीं है, पूर्णांक से भी हटकर आ गया अब नंबर। तो क्या किया गया, इस इसके लिए हमें संख्या पद्धति को और आगे विस्तार करने विस्तृत करने की आवश्यकता है, विस्तार करने की आवश्यकता है। ओके, तो इसीलिए संख्या पद्धति को और बढ़ाया गया। ओके, इस प्रकार परि, हम परिमेय संख्याओं का समूह की तरफ अग्रसर होते हैं। ओके, इस प्रकार हम कहाँ पहुँच गए, परिमेय संख्या में पहुँच गए। कहाँ से स्टार्ट हुए थे, प्राकृत संख्या से, फिर पूर्ण संख्या में पहुँचे, फिर पूर्णांक में पहुँचे, अब कहाँ पहुँचे, परिमेय संख्या। परिमेय संख्या मतलब Rational Number, ओके, जिसको इंग्लिश में Rational Number बोलते हैं। अब परिमेय संख्या किसको बोलते हैं जी, चलिए इसको ध्यान देखते हैं। ऐसी संख्याएं जिन्हें p बटे q के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, जहां p, p और q पूर्णांक है और q बराबर जीरो नहीं हो, परिमेय संख्याएं कहलाती है। मतलब ऐसी संख्याएं, ऐसी नंबर जिसको हम पी बटे क्यू मतलब अंश बटे हर मतलब भिन्न के रूप में लिख सकते हैं, उसको हम क्या बोलेंगे, परिमेय संख्याएं बोलेंगे। ये याद रखिएगा, ये पूछता भी है कभी-कभी एग्जाम में। ओके, और जहाँ पी और क्यू क्या है, पी और क्यू तो पूर्णांक होंगे, पूर्णांक मतलब ऋणात्मक नंबर, धनात्मक नंबर, यहाँ तक कि जीरो भी हो सकता है। लेकिन और एक कंडीशन क्या दिया हुआ है कि क्यू जो है जीरो नहीं होगा, मतलब हर में जीरो नहीं होना चाहिए, तभी वो परिमेय संख्या होगा। और जैसे उदाहरण दिया हुआ है दो बटे पाँच, माइनस दो बटे पाँच, माइनस दो बटे तीन, सात बटे माइनस पंद्रह, माइनस छः बटे माइनस पंद्रह आदि क्या है, परिमेय संख्या है। और यहाँ जीरो बटे एक, दो बटे सात, माइनस नौ बटे एक आदि भी परिमेय संख्या है। जीरो बटे एक परिमेय संख्या है, लेकिन एक बटे जीरो, दो बटे जीरो, ये सब परिमेय संख्याएं नहीं है, क्योंकि हर में जीरो आ जा रहा है। ओके, तो चलिए अगले पेज में चलते हैं। अगले पेज में देखिए क्या है। तो इसमें है धनात्मक तथा ऋणात्मक परिमेय संख्या है। Okay, positive and negative rational number जिसको इंग्लिश में बोलते हैं। तो चलिए धनात्मक एंड और ऋणात्मक परिमेय संख्याएं क्या है देखते हैं। ऐसी परिमेय संख्याएं धनात्मक परिमेय संख्याएं कहलाती हैं यदि उनके अंश का हर दोनों का चिन्ह समान हो, धनात्मक या ऋणात्मक। ओके, ऐसी परिमेय संख्याएं, परिमेय संख्या तो समझ गए होंगे जिसको अंश और हर ओके में लिखा गया हो, लिख सकते हैं। ओके, तो जिसका अंश और हर दोनों का जो चिन्ह है, जैसे प्लस है तो प्लस, माइनस है तो माइनस, ओके, दोनों में रहेगा। जैसे दो बटे पाँच में क्या है, कुछ नहीं, मतलब दोनों में प्लस है। फिर तीन बटे चार, माइनस एक बटे माइनस चार, माइनस तीन बटे माइनस दो, तो ये सब उदाहरण में देखिए दोनों में अंश और हर दोनों में समान चिन्ह है, प्लस है तो प्लस है, माइनस है तो माइनस है, तो ये सब क्या है, धनात्मक परिमेय संख्याएं हैं। और दूसरा है, ऐसी परिमेय संख्याएं ऋणात्मक परिमेय संख्याएं कहलाती हैं यदि उनके अंश तथा हर दोनों चिन्ह एक दूसरे के विपरीत हो। विपरीत हो मतलब उल्टा हो। अगर अंश में माइनस है तो हर में प्लस होगा, और हर में माइनस है तो अंश में प्लस होगा। ओके, तो उदाहरण देखते हैं, माइनस दो बट्टे तीन, तो देखिए माइनस दो बट्टे तीन, माइनस कहाँ है, अंश में है, हर में प्लस है, तो ये क्या है, ऋणात्मक परिमेय संख्या है। माइनस तीन बट्टे पाँच में भी सेम केस है, तीन बट्टे माइनस आठ, पाँच बट्टे माइनस बारह, इसमें हर में माइनस है, अंश में प्लस है, तो ये सब क्या है, ऋणात्मक परिमेय संख्या है। मतलब अगर अलग अलग चिन्ह हो गया, ठीक, तो क्या हो जाएगा, वो ऋणात्मक परिमेय संख्या हो जाएगा। ये सब याद रखिएगा, ये सब जब तक याद नहीं रहेगा आप आगे बना नहीं पाइएगा गणित। ओके, नेक्स्ट है पुनरावलोकन, ओके, रिकैप्सुलेशन जिसको बोलते हैं। ओके, मतलब पिछली कक्षा में जो जो चीज़ पढ़े हैं उसको शॉर्ट में समझना। ओके, तो चलिए देखते हैं। पिछली कक्षा में हम परिमेय संख्याओं को, परिमेय संख्याओं पर मूल सक्रियाएं, मूल सक्रियाएं मतलब जोड़ना, घटाना, गुणा करना, विभाजन यानी भाग देना पढ़ चुके हैं, सब पढ़ चुके हैं आप लोग पहले। ओके, इस अध्याय में हम परिमेय संख्याओं के गुणधर्म के बारे में पढ़ेंगे और इस चैप्टर में हम लोग क्या परिमेय संख्याओं को पढ़ेंगे। परिमेय संख्या का जोड़ कैसे होगा, व्यकलन कैसे होगा, गुणन गुणन कैसे होगा, विभाजन कैसे होगा। ओके, आइए परिमेय संख्याओं पर अब तक किए गए कार्यों की पुनरावृत्ति करते हैं, मतलब रिवीजन करते हैं। पहला है समतुल्य परिमेय संख्याएं, मतलब इक्विवेलेंट Rational Number जिसको इंग्लिश में बोलते हैं। ओके, इंग्लिश वर्ड भी याद रखिएगा, ये आपके लिए काम देगा आगे। एक परिमेय संख्या के अंश और हर को एक ही शून्येतर यानी नॉन जीरो नंबर, शून्येतर मतलब नॉन जीरो पूर्णांक से गुना करने या भाग देने पर हमें दी हुई परिमेय संख्याओं के समतुल्य एक अन्य परिमेय संख्या प्राप्त होती है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, समतुल्य परिमेय संख्या। जैसे इसको उदाहरण से समझते हैं, उदाहरण से अच्छे से समझ में आता है। ओके, चलिए देखते हैं। जैसे माइनस दो बटे तीन और माइनस छः बटे नौ दिया हुआ है, इसका आपको समतुल्य परिमेय संख्याएं लिखना है। समतुल्य मतलब क्या, उसका जो वैल्यू है मतलब मान है वो सेम रहेगा, बाकी वो नंबर्स चेंज होंगे। ओके, जैसे जैसे देखते हैं, सपोज माइनस दो बट्टे तीन है, माइनस दो बट्टे तीन को अगर तीन से गुना कर देंगे, अंश को भी तीन से गुना कर देंगे, हर को भी तीन से गुना कर देंगे, तो क्या हो गया, माइनस छः बट्टे नौ हो गया। ओके, माइनस छः बट्टे नौ हो गया। मतलब समझेंगे इसको, जैसे आप सपोज माइनस दो है, माइनस दो आपका कुछ चीज़ है, माइनस दो सपोज आपको, चलो इसको दूसरे चीज़ से समझते हैं। जैसे दो बटे तीन है, दो बटे तीन है, माइनस को भी छोड़िए, माइनस माइनस को भी नहीं लेते हैं, दो बटे तीन है, दो बटे तीन को अगर आप देखिएगा वैल्यू दो बटे तीन मतलब दो चीज़ है आपका, सपोज दो गो एप्पल है उसको तीन भाग में बांटना है, दो सेब है उसको तीन लोगों में बांटना है। ओके, तो क्या होगा, बराबर भाग मिलेगा। लेकिन वही चीज़ अगर हम तीन गुना कर देंगे, तीन से गुना करके उसको देखेंगे तो क्या हो जाएगा, छः बटे नौ आ गया, मतलब छः सेब हो गया आपके पास, उसको नौ आदमी में बांटना है। तो बात क्या है, एक आदमी को तो वही मिलेगा जो आया कट करके, जिसमें दो सेब को तीन आदमी में बांटे या छः सेब को नौ आदमी में बांटे, एक आदमी को जो मिलेगा वो बराबर मिलेगा। ओके, तो यही है समतुल्य परिमेय संख्या, मतलब इसमें समतुल्य, आप नंबर बड़ा कर दीजिएगा तो वो वैल्यू उसका सेम रहेगा।
इसी प्रकार माइनस पंद्रह बटे इक्कीस, माइनस पंद्रह बटे इक्कीस को अगर भागा देंगे, भाग करेंगे तीन से, तो क्या आ जाएगा, माइनस पाँच बटे सात, ठीक। फिर वैसे ही माइनस छः बटे नौ है, उसको अगर भागा देंगे तीन से तो माइनस दो बटे तीन, जिसका वैल्यू मान जो है सेम हो रहा है। तो ये समतुल्य परिमेय संख्याएं हैं। अब परिमेय संख्याओं की तुलना, मतलब कंपैरिजन ऑफ Rational Number, मतलब तुलना करेंगे कौन बड़ा है कौन छोटा है। ओके, चलिए पहले हम जानते हैं कि पहला है परिमेय धनात्मक, सॉरी, प्रत्येक धनात्मक परिमेय संख्या शून्य से बड़ी होती है। मतलब हर एक धनात्मक परिमेय संख्या जो होगा वो शून्य से हमेशा बड़ा होगा। इसको याद रखिएगा, तीनों पॉइंट जो बता रहे हैं अभी, ठीक। मतलब कोई भी धनात्मक है, धनात्मक है, परिमेय का है, धनात्मक है, तो हमेशा याद रखिएगा वो जीरो से बड़ा है, शून्य से बड़ा है। और प्रत्येक ऋणात्मक परिमेय संख्या शून्य से छोटी होती है। मतलब कोई भी ऋणात्मक परिमेय संख्या है वो हमेशा शून्य से छोटी होंगी। ओके, जैसे माइनस दो बटे पाँच, वो हमेशा जो है माइनस लग गया मतलब वो जीरो से छोटा है, याद रखिएगा। प्रत्येक धनात्मक परिमेय संख्या प्रत्येक ऋणात्मक परिमेय संख्या से बड़ी होती है। मतलब धनात्मक परिमेय संख्या ऋणात्मक परिमेय संख्या से हमेशा बड़ी होंगी, याद रखिएगा ये भी। धनात्मक परिमेय संख्या धनात्मक मतलब पॉजिटिव नंबर्स हमेशा नेगेटिव नंबर से बड़ा होगा, धनात्मक जो है बड़ा होगा ऋणात्मक से। तो जैसे दो बटे पाँच बड़ा होगा माइनस दो बटे पाँच से। इसको हम लोग एक उदाहरण समझते हैं। सपोज आप कुछ चीज़ लिए तो क्या उधारी हो गया, और पैसा नहीं दिए तो उधारी हो गया, वो उसको माइनस में लिखेगा। और आपके पास कुछ पैसा है तो वो प्लस है, वो आपका बड़ा है, वो बड़ा हो गया आपसे, ठीक। अगर उधारी है किसी का और आपका उधारी नहीं है तो आप हमेशा उससे बड़े में रहेंगे, ऊंचे ऊंचे में रहेंगे। ओके, चलिए अगले पेज में देखते हैं क्या है। तो चलिए तुलना करते हैं। देखिए उदाहरण एक है, तीन बट्टे माइनस चार और माइनस पाँच बट्टे छः में कौन सी संख्या बड़ी है ये बताना है, तुलना करना है दोनों नंबर्स में। दोनों है क्या है, दोनों परिमेय संख्या है। तो पहली संख्या क्या है, तीन बट्टे माइनस चार है। इसमें माइनस किसमें है, हर में है, तो माइनस जो है हर में नहीं लाना है, इसको क्या करना है, अंश में रखना है, अंश में लाना है। तो अंश में लाने के लिए क्या करेंगे, माइनस एक से गुना कर देंगे अंश और हर दोनों को। तो इसलिए गुना करके क्या आ जाएगा, माइनस तीन बट्टे चार आ जाएगा। इसलिए देखिए गुना किया हुआ माइनस एक से। दूसरी संख्या क्या है, माइनस पाँच बट्टे छः है, तो ये तो ऑलरेडी माइनस ऊपर ही है, पहले से ही माइनस ऊपर में है, तो इसको कुछ नहीं करना है। अब देखिए दोनों का हर क्या है, चार है एक में और एक में छः है, तो दोनों का हर भी अलग अलग है। अगर सेम रहता तो लॉसो नहीं निकालना पड़ता, लेकिन सेम नहीं है, मतलब अलग अलग है हर, इसीलिए लॉसो निकालना पड़ेगा, एलसीएम निकालना पड़ेगा। तो दोनों का लॉसो क्या होगा, बारह होगा, और बारह आ गया लोसो। अब देखिए पहली संख्या क्या है, माइनस तीन बटे चार है, हर में क्या है चार है, लाना क्या है बारह, बारह लाना है। तो क्या करना पड़ेगा हमको कि क्या करना पड़ेगा, चार है तो उसको तीन से गुना करना पड़ेगा तभी बारह आएगा। ठीक, तीन से गुना करेंगे हर को, और जो नंबर से हम लोग गुना किए हर में उसी नंबर से अंश में भी करना पड़ेगा, इसीलिए उसको अंश में भी गुना किए हैं, अंश और हर दोनों को तीन से गुना किए। और क्या आ गया, माइनस नौ बट्टे बारह आ गया। दूसरी संख्या क्या है, माइनस पाँच बट्टे छः, सेम उसी तरह से छः को क्या से गुना करेंगे कि बारह आ जाएगा, दो से, दो से गुना करेंगे तो बारह आ जाएगा। तो इसीलिए दो से गुना किया हुआ है दोनों अंश और हर, तो क्या बन जाए, क्या आ जाएगा, माइनस दस बट्टे बारह। अब देखिए इसमें माइनस नौ बट्टे बारह और माइनस दस बट्टे बारह में दोनों हर का, दोनों का हर जो है बराबर आ गया। तो अब क्या करेंगे, हर बराबर आ गया तो अंश में देखेंगे कि कौन बड़ा है, अंश में माइनस नौ बड़ा है कि माइनस दस बड़ा है। चलिए बच्चों बताइए, माइनस नौ बड़ा है कि माइनस दस बड़ा है। बहुत लोग सोच रहे होंगे माइनस दस बड़ा है, लेकिन नहीं, बड़ा कौन है, माइनस नौ। ठीक, माइनस नौ बड़ा होगा, दोनों में अगर माइनस रहेगा तो जो छोटा वैल्यू होता है जिसका वो बड़ा होगा, माइनस नौ। ठीक, माइनस लग गया दोनों में तो जो छोटा होगा, नौ छोटा है दस बड़ा है, तो इसमें माइनस लग गया तो इसलिए क्या हो जाएगा उल्टा, माइनस नौ बड़ा है माइनस दस छोटा है। ठीक, ये याद रखिएगा, बहुत लोग, बहुत बच्चे यही गलती कर देते हैं, माइनस दस को बड़ा कर देते हैं माइनस नौ को छोटा हड़बड़ी में, लेकिन यहाँ माइनस नौ बड़ा है माइनस दस छोटा है। तो यहाँ देखिए और साइन लगा के लिखना है, माइनस नौ बड़ा है माइनस दस से, इसीलिए क्या हो जाएगा माइनस नौ बट्टे बारह बड़ा है माइनस दस बट्टे बारह से। अतः अब इसका जो वैल्यू था समतुल्य, ये समतुल्य निकाल के किए थे हम लोग, इसीलिए समतुल्य निकालना सीखे थे। ठीक, तो अब दूसरा इसके लिए अब इसमें जो जिसका वैल्यू निकाले थे माइनस तीन बट्टे चार बड़ा है माइनस पाँच बट्टे छः से, क्योंकि माइनस नौ बट्टे बारह को हम लोग क्या किए थे माइनस तीन बट्टे चार को ही समतुल्य निकाल के लिखे थे, इसीलिए माइनस तीन बट्टे चार को ही आंसर में लिखना है ला के। ठीक, तो चलिए अब दूसरा देखेंगे परिमेय संख्या का मानक रूप। ठीक, मतलब standard form of rational numbers, परिमेय संख्या का एक मानक रूप, ठीक ना, किसको हम लोग मान के चलेंगे। ठीक, तो चलिए देखते हैं। एक परिमेय संख्या मानक रूप में व्यक्त की जाती है। ठीक ना, परिमेय संख्या को हमेशा मानक रूप में व्यक्त करना है, अपने मन से कुछ भी नहीं लिखना है। यदि उसका हर धनात्मक पूर्णांक हो तथा उसके अंश में, अंश और हर में एक के अतिरिक्त कोई सार्वगुणनखंड हो, ठीक, तो क्या करना है देखिए, चलिए उदाहरण है, जैसे देखिए माइन तीन बटे पाँच है, माइनस सात बटे आठ है, ठीक, दो बटे पाँच है, माइनस आठ बटे ग्यारह, ये सब क्या है, परिमेय संख्या का मानक रूप है। अंश में माइनस होगा, ठीक है ना, हर हमेशा धनात्मक पूर्णांक होगा, ठीक है ना, और अंश में एक के अलावा दूसरा कोई क्या, दूसरा कोई सार्वगुणनखंड नहीं होना चाहिए, ठीक ना, मतलब अंश और हर में दोनों कोई कॉमन नहीं आना चाहिए, ठीक ना, कॉमन मल्टीप्लायर नहीं आना चाहिए, कॉमन समझेंगे उदाहरण से। चलिए देखते हैं, मानक रूप में बदलिए। जैसे देखिए छत्तीस बट्टे माइनस चौबीस है ए नंबर में, उदाहरण दो का, ठीक ना, छत्तीस बटे माइनस चौबीस है, तो इसमें देखिए छत्तीस में क्या है और इसमें माइनस चौबीस में क्या है, माइनस है, जो कि हर में पहला तो ये होगा ही नहीं, माइनस हमेशा अंश में रहना चाहिए, हर में नहीं। और दूसरा देखिए इसमें सार्वगुणनखंड भी आ रहा है, सार्वगुणनखंड क्या आ रहा है, बारह आ रहा है। देखिए बारह तिया छत्तीस होता है, बारह दूनी चौबीस होता है, तो बारह दोनों में सार्वगुणनखंड है, इसीलिए उसको नहीं होना चाहिए वो चीज़, एक के अलावा दूसरा कोई सार्वगुणनखंड नहीं होना चाहिए, ठीक, तभी वो परिमेय संख्या मानक रूप होगा। तो पहला देखिए क्या करेंगे, दोनों का हम लोग क्या निकालेंगे, मौसवा निकालेंगे, मौसवा मतलब एच सी एफ निकालेंगे, ठीक है ना, मौसा निकालेंगे, मौसा क्या निकलेगा, छत्तीस और बारह चौबीस का बारह निकलेगा। तो इसमें क्या करना है, छत्तीस और छत्तीस बट्टे माइनस चौबीस को क्या करना है, क्या करेंगे, जो मौसा निकला उससे भागा दे देंगे, तो छत्तीस बट्टे बारह बट्टे छत्तीस छत्तीस भाग बारह बट्टे माइनस चौबीस भाग बारह, तो क्या आ जाएगा, छत्तीस भाग बारह माइनस तीन बट्टे दो आ जाएगा, छत्तीस भाग बारह माइनस तीन, छत्तीस भाग बारह तीन आ जाएगा और माइनस चौबीस बट्टे दो, चौबीस बटे बारह दो आ जाएगा। तो क्या आ जाएगा ये, और माइनस हर में नहीं रहेगा, अंश में रहेगा, इसलिए माइनस तीन बटे दो हो जाएगा। और उसी तरह से दूसरा नंबर है माइनस नौ बटे माइनस बारह, दोनों में माइनस है, तो क्या करेंगे, जब दोनों में माइनस रहता है तो वो हट जाता है, कट जाता है, ठीक। तो ये माइनस नौ बटे माइनस बारह को क्या करेंगे, एच मौसा निकालेंगे तो तीन निकलेगा नौ और बारह का, और उसके बाद दोनों को डिवाइड कर देंगे, भाग दे देंगे दोनों से, ठीक ना, तो दोनों को मौसा से भाग दे देंगे, तो माइनस नौ नौ भागा तीन क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और माइनस बारह बटे भागा तीन क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। इस तरह से इसका मानक रूप क्या निकला, तीन बटे चार, तो ये मानक रूप। अब चलिए अगला है, दो परिमेय संख्याओं के बीच में बीच की परिमेय संख्या निकालना, मतलब दो परिमेय संख्या दिया हुआ है उसके बीच में की परिमेय संख्या निकालना है आपको। तो उदाहरण से देखते हैं, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के बीच में तीन परिमेय संख्या निकालना है, ठीक ना। तो पहला है एक बट्टे तीन और तीन बटे पाँच में तीन परिमेय संख्या निकालना है। तो इसका हल देखते हैं। पहले हर को समान करना है। पहला क्या करेंगे, हर हर देखिए एक में क्या है, तीन है, एक में पाँच है। तो पहला हर को समान करेंगे, फिर उसके बाद पाँच और तीन को समान करने के लिए लौसो निकालना पड़ेगा। तो लौसो क्या निकलेगा, पंद्रह निकलेगा। चलिए अगले पेज में चलते हैं। लौसो निकल गया पंद्रह, ठीक ना। अब क्या करेंगे, लौसो तो पंद्रह निकल गया, उसके लिए अब लौसो पंद्रह निकल गया मतलब हर में पंद्रह लाना है। तो देखिए तीन बटे पाँच को पन तीन बटे पाँच में हर में क्या है, पाँच है। तो इसका हर में पंद्रह लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, तीन से गुना करना पड़ेगा तभी पंद्रह आएगा। तो इसके लिए तीन से गुना करेंगे हर को और अंश को भी करेंगे, सिर्फ हर में नहीं करेंगे, अंश में भी करना पड़ेगा। जो चीज़ हर में करेंगे वो चीज़ अंश में करेंगे, ठीक ना। तो क्या आ जाएगा, नौ बटे पंद्रह आ जाएगा। और एक बटे तीन है, इसमें पंद्रह लाने के लिए क्या करेंगे, पाँच से गुना करना पड़ेगा। तो क्या आ जाएगा, ये पाँच बटे पंद्रह आ जाएगा। इस तरह से अब देखिए नौ बटे पंद्रह और पाँच बटे पंद्रह आ गया, समतुल्य परिमेय संख्याएँ वो सबका तीन बटे पाँच और एक बटे तीन का। अब इसके बीच में हम लोग को क्या देखना है, कौन बड़ा है कौन छोटा है। पहले देखेंगे कौन बड़ा है, नौ बटे पंद्रह बड़ा है पाँच बटे पंद्रह से, तो पहले छोटा को लिखेंगे पाँच बटे पंद्रह, फिर छः बटे पंद्रह, फिर सात बटे पंद्रह, फिर आठ बटे पंद्रह, फिर नौ बटे पंद्रह। तो ये इस तरह से लिखेंगे, पहले छोटा को, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, इस तरह से। अब इसको क्या करेंगे, इसके बीच का तीन परिमेय संख्या लिख देंगे। तो तीन परिमेय संख्या क्या क्या आ गया, एक बटे तीन और तीन बटे पाँच के बीच तीन परिमेय संख्या छः बटे पंद्रह, इसमें इसके बीच तीनों को लिख दीजिए, पाँच बटे पंद्रह और नौ बटे पंद्रह के बीच तीनों, ठीक ना, छः बटे पंद्रह, सात बटे पंद्रह, आठ बटे पंद्रह, तो यही आपका उत्तर हो जाएगा, ठीक। अब दूसरा नंबर जो दिया हुआ था क्वेश्चन, ठीक, तो उसमें क्या था, माइनस दो और माइनस एक के बीच में तीन परिमेय संख्या निकालना है, ठीक है ना। तो माइनस एक और माइनस दो, ये देखिए परिमेय संख्या नहीं है, इसको पहले क्या करेंगे, परिमेय संख्या में बदलेंगे। तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, परिमेय कुछ नहीं है, हर मतलब एक रहता है हर, ठीक है ना। तो इसको क्या करेंगे, पहले हर को समान करेंगे। हर को समान करने के लिए क्या करेंगे, गुना करना पड़ेगा, ठीक। तो माइनस एक को क्या लिखेंगे, माइनस पाँच बटे पाँच, ठीक, और माइनस दो को माइनस दस बटे पाँच, ठीक है ना, लिखेंगे। अब इसके बीच में इसको भी वैसे ही ऑर्डर में लिखेंगे, सबसे छोटा को फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, इस तरह से, या फिर ठीक, उसी तरह से लिख लेंगे। उसके बाद फिर इसको कन्वर्ट कर देंगे। माइनस दस बटे पाँच की जगह क्या लिखेंगे, माइनस दो, ठीक। उसके बाद नौ बटे माइनस नौ बटे पाँच, माइनस आठ बटे पाँच, माइनस सात बटे पाँच, माइनस छः बटे पाँच, ठीक। उसके बाद माइनस पाँच बटे पाँच के बीच जगह क्या लिखेंगे, माइनस एक, अतः माइनस दो और माइनस एक के बीच परिमेय संख्या कितनी, तीन परिमेय संख्या क्या क्या हो जाएगा, माइनस नौ बटे पाँच, माइनस आठ बटे पाँच, माइनस सात बटे पाँच, ठीक। अब देखिए अवरोही क्रम में लिखना है। उदाहरण चार देखिए, निम्नलिखित परिमेय संख्या को अवरोही क्रम में लिखिए। अवरोही, ठीक ना, अवरोही क्रम मतलब जो सबसे बड़ा है उसको सबसे पहले, फिर उसके बाद उसके छोटा को, फिर उसके बाद उससे छोटा को, फिर उसके बाद उससे छोटा को, और सबसे छोटा सबसे बाद में, ठीक ना। ये अवरोही क्रम। और इसके लिए क्या करना पड़ेगा, जैसे जो दिया हुआ है नंबर्स उस सबका हर को देखेंगे, हर क्या क्या है, आठ है, पंद्रह है, सोलह है, तीन है, ठीक। तो इस सबका लॉसो निकालेंगे तो अड़तालीस निकलेगा इस सबका लॉसो, और सबको हर को समान करेंगे, ठीक ना। जैसे पाँच बट्टे आठ है तो इसका हर समान करने के लिए क्या करना पड़ेगा, छः से गुना करना पड़ेगा, तो छः से गुना करेंगे तीस बट्टे अड़तालीस हो जाएगा। उसी तरह सब नंबर्स में करेंगे, सात बट्टे बारह को अट्ठाईस बट्टे अड़तालीस लिखेंगे, माइनस पाँच बट्टे सोलह को पंद्रह बट्टे माइनस पंद्रह बट्टे अड़तालीस लिखेंगे, माइनस एक बट्टे तीन को माइनस सोलह बट्टे अड़तालीस लिखेंगे, ठीक। अब देखिए देखेंगे इसमें क्या है, कौन बड़ा है, क्योंकि तीस बड़ा है अट्ठाईस से, फिर अट्ठाईस बड़ा है माइनस पंद्रह से, फिर माइनस पंद्रह बड़ा है माइनस सोलह से। इसीलिए क्या करेंगे, सबसे पहले पाँच बट्टे आठ को लिखेंगे, क्योंकि वो किसका वैल्यू है, तीस बट्टे अड़तालीस का। फिर उसके बाद वो उससे वो किससे बड़ा है, सत सात बट्टे बारह से, फिर वो उस किससे बड़ा है, माइनस पाँच बट्टे सोलह से, फिर वो किससे बड़ा है, माइनस एक बट्टे तीन से। और अवरोही क्रम क्या हो जाएगा, पाँच बट्टे आठ, सात बट्टे बारह, माइनस पाँच बट्टे सोलह, माइनस एक बट्टे तीन, ठीक। तो आज यहीं तक करते हैं, फिर अगला पार्ट आएगा मेरा। ये था Part 1। और आपसे अनुरोध है वीडियो को पूरा देखें, अच्छे से देखें, एक बार में समझ नहीं आए दोबारा देखें, कुछ भी समझ में नहीं आए तो कमेंट कीजिए। मेरा व्हाट्सअप भी है, व्हाट्सअप में कीजिए कांटेक्ट, ठीक, मैं अच्छे से समझाऊंगा आपको। Thank you. और अपने दोस्तों में भी शेयर करें इसको, अपने दोस्तों को भी जानने का मौका दें, अपने दोस्तों को भी ये लिंक भेजें ताकि वो देखें, वो भी सीखें, ठीक। परिमेय संख्याएं क्या हैं। और इसका प्रश्नावली 1.1 जो है वो मैं अगले पार्ट में बताऊंगा, अगले वीडियो में। तो मेरा अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए, तब तक इसको रिवाइज कीजिए, ठीक ना, स्मरण कीजिए सारी चीज़ों को, तभी आपको समझ में आएगा। धन्यवाद।
Thanks for watching. Subscribe my channel NPEC Gyan Bhandar. Stay at home, study at home.